Hello students, evaluate probability of A union B they calculate करना है आपने। Two times of probability of A is equal to probability of B is equal to five upon thirteen. A conditional probability B की वैल्यू बतानी है, दे ये भी दे रखी है आपको। आपने यहाँ पे वही फार्मूला लगाना है ए यूनियन बी वाला, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए मालूम है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी मालूम है, probability of A intersection B लगाइए और कैलकुलेशन करके अपना आंसर दे दीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी सेम है। सिक्स्थ में आपने सैंपल स्पेस बनाना है। देखिए इसमें वही वर्ड वो जो है वर्ड आ गए एट लीस्ट एट मोस्ट। देखिए तो सिंपल है इसको, इसमें देखिए पहले आप कॉइन को थ्री बार टॉस करेंगे तो पहले तो आप उनका पूरे का पूरा सैंपल स्पेस बना लीजिए। ये भी आपसे हो जाएंगे। ये जो एट लीस्ट और एट मोस्ट वाले वर्ड है हमने इनकी इलेवेंथ में बहुत प्रैक्टिस करी हुई है। वैसे तो कहीं प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों की थोड़ी सी हेल्प कर देता हूँ। एट लीस्ट का मतलब क्या है, एटलीस्ट टू हेड है। सबसे पहले दो हेड वाले जितने भी हैं उन सबको लिखिए। जब भी ये वर्ड आ जाए एटलीस्ट तो उससे ऊपर भी चलना है आपने जब तक कि वो सीरीज़ चल रही है। दो से ज़्यादा क्या हो सकता है, तीन, ये तीन वाला भी हो गया। वैसे तो देखो चार भी हो सकता है, पाँच भी है, छः भी है, लेकिन इतना एक्सपेरिमेंट हमारा है नहीं। हमारा एक्सपेरिमेंट सिर्फ तीन तक के लिए है, तो इसलिए हम दो और दो से ऊपर तीन इनको लेंगे। चार पाँच छः इस पर जाएँ नहीं जा सकते हम, क्योंकि इतना टाइम तो ये एक्सपेरिमेंट ही परफॉर्म नहीं हो रहा और तीन टाइम तक थ्री टाइम तक परफॉर्म हो रहा है, तो इसलिए हम ये थ्री टाइम्स तक की हेड ले लेंगे। अब देखिए इसमें एट मोस्ट भी आ गया। अब एट मोस्ट टू हेड, अब आप कहेंगे जी एट मोस्ट मालूम हमें, मालूम है हमें कैसे। पहले तो दो हेड वाले ले लीजिए आप, दो हेड वाले ले लिए। अब एट मोस्ट है ना, एट लीस्ट में तो आप ऊपर की तरफ चले थे, एट मोस्ट में आप नीचे की तरफ चलेंगे। दो से नीचे क्या होता है, वन, वन वाले ले लो, वन हेड वाले, ये वन हेड वाले केस हो गए। उसके बाद वन से नीचे क्या आता है, जीरो, जीरो हेड वाला भी केस हो गया। अब वही आपने इन सभी केसों में E up E conditional probability of निकालना है, निकाल दीजिए। रूल आपको मालूम है, इन दोनों की इंटरसेक्शन करके देखिए क्या कॉमन आता है, वैल्यू पुट करके सिंप्लीफिकेशन के बाद अपना आंसर दे दीजिए। और इसमें देखिए एट मोस्ट और एट लीस्ट, अब मेरे ख्याल में आप लोगों को कहीं डाउट नहीं होगा। ये तो मैंने आपकी रिवीजन के लिए एट लीस्ट और एट मोस्ट का एक एक केस जो है आपको रिवाइज करवाया है। बाकी फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। ये क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, इसमें भी यही टाइम है, इसमें भी इसमें टू कॉइन को टॉस करना है आपने। देखिए probability E no tail appears, एक भी टेल नहीं होनी चाहिए, इसका मतलब दोनों के दोनों क्या होंगे, हेड। और नो हेड अपीयर, अब यहाँ पे क्या है, एक भी हेड नहीं है, तो इसका मतलब टी टी होंगी, दोनों टेल टेल होंगी। कौन जो है दिखने से पता लग रहा है दोनों की इंटरसेक्शन में क्या आएगा, बस आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया।
था ही कुछ नहीं इसमें। अब देखिए a die is thrown three times, हमने इनका सैंपल स्पेस बनाया हुआ है इलेवेंथ क्लास में, तीन चार बार बनाया है, बहुत अच्छे से बनाया है। जब हम एक डाई को फेंकते हैं तो सैंपल स्पेस छः का बनता है, जब दो डाई को फेंकते हैं तो छत्तीस का बनता है, जब तीन बार डाई को फेंकते हैं तो दो सौ सोलह का बनता है। अब देखिए इसमें दो सौ सोलह तो हम बना नहीं सकते, इसमें हम स्मार्ट काम करेंगे। कैसे? देखिए आप उसने ई में क्या कहा है, four appear on the third toss. तो आप ऐसे करिए, थर्ड की कंडीशन है तो टू टू डाइज का सैंपल स्पेस बना लीजिए छत्तीस का, और सबके पीछे फोर फोर लगा दीजिए। ये देखिए ये हमने करा हुआ है, दो का सैंपल स्पेस बनाया, सबके नीचे सबके पीछे फोर फोर लगा दिया, ये थर्टी सिक्स का सैंपल स्पेस बन गया। और उसने सेकंड केस में क्या कहा हुआ है, उसने सेकंड केस में बोला हुआ है six and five appear on first and second. First पर क्या है सिक्स और सेकंड पे क्या है फिफ्थ, और थर्ड का उसने कुछ नहीं कह रखा, कोई बात नहीं, थर्ड का हम बना लेंगे। सिक्स और फाइव उसने फिक्स कर रखे हैं, थर्ड हम लगाएँगे one two three four five six, क्योंकि कुछ भी आ सकता है। अब ई इंटर जो है ई कंडीशनल प्रोबेबिलिटी एफ निकालना है, probability of E intersection F का एक कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है, probability of E intersection F upon probability of F, value substitute कर दीजिए, टोटल सैंपल स्पेस आपका दो सौ सोलह का बनेगा, क्योंकि तीन डाई को हमने उछाला है, तीन बार उछाला है। देखिए एक कॉम्पैक्ट फैमिली है, कॉम्पैक्ट फैमिली में कौन है, मदर, फादर और सन। ये तीनों जो हैं एक स्टूडियो में चले गए स्नैप के लिए, फैमिली पिक्चर के लिए, और हमने इनके खड़े होने के हिसाब से सैंपल स्पेस बनाना है कि क्या हो सकता है। हो सकता है पहले मदर खड़ी हो जाए, फिर फादर, फिर सन, या इससे उल्टा भी हो सकता है, सन बीच में आ जाए, फादर साइड में चले जाएं। इस तरह से ये छः का सैंपल स्पेस बन गया। और जैसे जैसे उसने कहा है उसके हिसाब से आप सैंपल ई इवेंट और एफ इवेंट बनाइए और E conditional probability F calculate कर दीजिए। और ये क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल हैं, ये आपके लिए मैंने छोड़े हैं, आप करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। हमारे लगभग सभी क्वेश्चन रिवीजन वाले हैं, किसी भी सैंपल स्पेस में प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। बस आपने intersection F, E intersection intersection लेना है और डिवाइड करना है। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही ज़्यादा।